बैंगन के पौधे पर फूल तो काफ़ी ज़्यादा आते हैं, लेकिन फल में नहीं बदल रहे हैं। क्यों नहीं बदलते हैं? जितने फूल आते हैं सारे के सारे झड़ जाते हैं, फल में कन्वर्ट क्यों नहीं हो पाते हैं? इसके कई कारण हैं और उन्हीं कारणों को जानेंगे इस वीडियो में। पूरी वीडियो को देखिएगा। मैं आज से इसी वीडियो में आपके साथ शेयर करूंगी कि क्यों फल नहीं बनते हैं और कैसे बनते हैं फल, क्या डालने से इसके अंदर और किन कारणों से हमारा पौधा फल जो फूल हैं गिराता है। तो इस वीडियो में आपको देखना है कि किस तरीके से मैं इसमें क्या-क्या सामान डालती हूँ जिससे हमारे पौधे पर फल ज़्यादा से ज़्यादा मात्रा में आए। मेरे यहाँ पे देखते हो आप, बैंगन काफ़ी ज़्यादा मात्रा में लगते हैं पौधों पर। तो मैं हूँ amarjeet और आप देख रहे हो Saini terrace kitchen garden। फूल को फल में कन्वर्ट होने के लिए कई चीज़ों का होना ज़रूरी है, जैसे पॉलिनेटर सबसे पहली बात है। फूल खिल रहे हैं, अगर आपके यहाँ पे पॉलिनेटर नहीं आ रहे हैं और आपके फूल जितने भी लगेंगे तो झड़ जाएंगे। देखिए, अगर पॉलिनेटर नहीं आते हैं तो आपको फिर एक काम और करना पड़ेगा। जैसे आपके फूल खिल रहे हैं बैंगन के पौधे पर, तो आपको अगर ब्रश से करना है तो वो बात अलग है, नहीं करना है तो फिर आप आसानी से इस काम को कर सकते हैं। पौधे के जो फूल हैं उनको हिला दीजिए। वैसे हवा में हिलते हैं, पॉलिनेशन हो जाता है तो फल बन जाते हैं इस तरीके से। तो मैं तो नहीं करती हूँ पॉलिनेशन कभी भी, ऐसे ही मेरे तो जितने भी फूल आ रहे हैं पौधों पर फल बन जाते हैं। तो आप इन कारणों को देखिए, जानिए और आप अपना पौधा जो है इस तरह से आप उनको पॉलिनेट कर सकते हो, तो इस तरह फल बन जाते हैं आपके भी पौधे पर। मेरे पौधों पर देख रहे हो कितने सारे फल लदे हुए हैं, काफ़ी मात्रा में पॉलिनेटर्स आते हैं और हवा चलती है तो भी, क्योंकि ऊंचाई पर मेरा टेरिस है तो हवा में हिलते हैं पौधे, तो उनसे भी पॉलिनेशन जो हो, होता है पौधों का हो जाता है, फूल हिलते हैं तो। तो हम एक कारण और है जिसके कारण जो पौधे पर फूल आ रहे हैं वो फल में नहीं बदलते हैं, पौधे को न्यूट्रिशन देना। जब पौधा हमारा देखें कि हमें एक तो ज़्यादा पानी हम दे रहे हैं तब फूल गिरा रहा है, या पानी नहीं दे रहे हैं तो भी फूल गिराता है। अगर हम सिर्फ पानी पानी देते जा रहे हैं, पौधे में न्यूट्रिशन नहीं डाल रहे हैं, तो भी पौधा फूल गिराता है। तो पौध ये जो बैंगन है, बैंगन का पौधा हैवी फीडर होता है, ज़्यादा से ज़्यादा खाद पानी की ज़रूरत इसको होती है। देखिए छोटा सा पौधा है और ये मैंने कचरे में ही डाल दिया था, आपके साथ वीडियो शेयर किया था। आज देखिए इसके ऊपर कितने फूल हैं, कितने फल हैं और मैंने क्या डाल दिया है इसके ऊपर अभी दो दिन पहले ही, जिससे इसके इतने अच्छे फूल खिल रहे हैं, इतने अच्छे फल बन रहे हैं।
कोई मैंने वन जी कटिंग नहीं की, कोई मैंने टू जी कटिंग नहीं की और थ्री जी भी नहीं करती हूँ। मैं कोई भी कटिंग नहीं करती हूँ। और ब्रांच आप देख सकते हो छोटे से पौधे की कितनी अच्छी, कितनी सारी ज़्यादा ब्रांच फूट रही है इसके अंदर। तो मैं इसके अंदर क्या क्या डालूँगी जिससे पौधे पर मेरे यहाँ देखिए आप देखते ही हो हर वीडियो में कितने सारे बैंगन लगे होते हैं। तो मैं किस तरह से इसमें खाद पानी देती हूँ। ये देखिए ये बड़ा पौधा है, पुराना पौधा है, देख रहे हो आप। और इस पौधे में जो मिट्टी है, दो दिन से बरसात नहीं हुई है, ये सूख रही है। तो इसमें दिखाऊंगी क्योंकि दूसरे जो नए पौधे हैं और पुराने हैं तो वो घने हो रहे हैं, उनके नीचे दिखता नहीं है कुछ। और ये देख रहे हो ये छोटे हैं जो, उनमें मैंने सभी कुछ डाला हुआ है, तो इसलिए इस पौधे में दिखा रही हूँ। ये पुराना है, मिट्टी सूख रही है, दो दिन से बरसात नहीं हुई है। तो इसकी हम सबसे पहले हल्की गुड़ाई करेंगे, पौधे के आसपास की मिट्टी की सॉफ्ट करेंगे इसको, मिट्टी को। ऊपर की परत सूखी हुई है, हल्की सी नमी है इसकी मिट्टी में, देख रहे हो हल्की सी मिट्टी में नमी है। और इसकी जितनी जड़ें हैं, ये देखिए एक्स्ट्रा जड़ें कट गई हैं। आप ये मत समझना कि जड़ें कट गई हैं तो पौधा ख़त्म हो जाएगा, सूख जाएगा, ऐसा नहीं होगा, क्योंकि बड़ा पौधा है, इतनी छोटी छोटी रूट्स कटने से कुछ नहीं होता है पौधे को। छोटा पौधा होता है तो डिस्टर्ब होता है, ये बड़ा है और इसकी जड़ें काफ़ी ज़्यादा फैली हुई हैं। तो इस तरह से ये कट जाएंगी जड़ें, एक्स्ट्रा है जो, और जो जड़ें ये निकल रही हैं आप देख रहे हो इधर, इनको न्यूट्रिशन हमें देना है। तो अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो please like कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर देना। तो देखिए ये जड़ें हैं, ये निकल रही है, इन्हीं के आसपास हमें रूट्स में यहाँ पे देना है ये न्यूट्रिशन। ये क्या क्या सामान है, ये है राख, देखिए ये गोबर का जो उपला होता है उसकी राख है, और इसको हम देते हैं तो पौधे में फंगस हो, जाला हो, कीट हो, जितने भी, तो इनको ख़त्म करता है। ये एक फंगिसाइड है, अगर गीले पत्तों पे भी छिड़क दें तो फंगस नहीं लगती है। और ये देखिए ये है खाद का मिक्सचर, ये है गोबर की खाद। गोबर की खाद मैंने पुरानी ली है, दो साल पुरानी है ये। और देख रहे हो आप ये गोबर के उपले हैं टूटे फूटे, तो ये खाद है। और ये है बकरी की मेंगनी की खाद, थोड़ी सी मैंने ये भी ली है, कम मात्रा में ली है क्योंकि गर्म होती है। अगर आपके पास बकरी की मेंगनी की नहीं है, गोबर खाद ले सकते हो। गोबर खाद भी आपके पास बरसात के मौसम में नहीं है तो फिर वर्मी कंपोस्ट ले सकते हो। ये किचन का कंपोस्ट है, छानती नहीं हूँ, पत्ते वगैरह पड़े हैं तो ऐसे ही डाल दूँगी। तो किचन कंपोस्ट मैं इसमें इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि जो दो दूसरे में मैंने अभी बैंगन के पौधे लगाए हैं उनमें तो मैंने सारा सामान डाल रखा है, किचन का कंपोस्ट वगैरह सभी कचरे में ही लगा देती हूँ मैं। तो मैंने ये जो बकरी की मेंगनी की खाद है ये कम ली है और ये दो, दोनों बराबर ले ली हैं। तो मैं इसमें इसलिए डाल रही हूँ क्योंकि पुराना पौधा है जो कचरा नीचे डाला था वो तो कब का ख़त्म हो गया है पानी डाल डाल कर। तो इसमें मैं थोड़े और न्यूट्रिशन इस तरह से दे रही हूँ। थोड़ी सी राख डाल ली है, फंगस ना लगे और ये फास्फोरस का बहुत अच्छा स्रोत होती है। राख जो होती है हमारे पौधों में फल आने में भी हेल्प करती है। तो मैंने ये चारों चीज़ें मिक्स कर ली हैं, अच्छी सी मैंने मिक्स इनको कर लेना है आपको भी, अगर आपके पास ये सारे सामान हैं तो। तो अगर ये नहीं है आपके पास तो आप वर्मी कंपोस्ट भी दे सकते हो। जैसे बरसात हो रही है, गीला है, गोबर खाद नहीं मिल रही है या किचन कंपोस्ट भी आपके पास नहीं है तो आप वर्मी कंपोस्ट भी दे सकते हो इस तरीके से। तो मैं तो ऑर्गेनिक ही चीज़ें डालती हूँ और बाहर से बाज़ार से कोई खाद नहीं लाती हूँ, तो यही खाद देसी में डालती हूँ और देसी तरीके से ही हल्दी राख वगैरह मिलाकर ही पौधे लगा देती हूँ। इन्हीं में होते हैं पौधे, इन्हीं से फ्रूटिंग लगती है। ऑर्गेनिक चीज़ें ही डालने से मेरे यहाँ पे इतनी ज़्यादा फ्रूटिंग होती है बैंगन के पौधों पर। वैसे भी बैंगन के पौधे काफ़ी ज़्यादा फल देते हैं, लेकिन कई कारण होते हैं, जैसे मैंने बताया आपको, तो इन कारणों से नहीं लगते हैं फल। तो देखिए इस तरह से हमें दे देनी है। दो तीन मुट्ठी मैं इसमें दे दूँगी क्योंकि बड़ा पौधा है तो अच्छी सी खाद मैं इसको देती हूँ, तभी जाके इस पर, इसके ऊपर आप देख भी रहे हो कितने ज़्यादा फल लगे हुए हैं। तो मैंने इसको इस तरह से फल, ये जो खाद है दे दिया है। और अब इसको हम मिट्टी को ऊपर, इसके ऊपर एक लेयर लगा देंगे, मिट्टी से ढक देंगे इस खाद को, और ताकि जो पौधे की जड़ें हैं उनको न्यूट्रिशन मिले। तो वीडियो अगर अच्छा लग जाए तो लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लेना। तो इस तरीके से मैंने इसको दे दिया है, ऊपर से खाद नीचे दबा दिया है, ऊपर मिट्टी कर दी है। अब इसमें हम पानी डाल देंगे। पानी डालना ना भूलें बिल्कुल भी, क्योंकि पानी डालने से क्या होगा, जितने भी इसके रूट्स कटे हैं वो डिस्टर्ब नहीं होंगे और खाद तुरंत पौधे की जड़ों को मिलेगा, न्यूट्रिशन मिलेंगे, तो पौधा हमारा ना ही शौक में जाएगा और ना ही फूल गिराएगा। ये इसको क्या है, न्यूट्रिशन नहीं मिल रहे थे तो पौधा क्या करता है, जब न्यूट्रिशन नहीं मिलते हैं तो पौधा सोचता है कि मैं खुद को बचाऊं या अपने जो फूल लगे हुए हैं उनको बचाऊं। तो अगर उसको न्यूट्रिशन नहीं मिलते हैं तो वो फूल गिराता है। तो हमें पौधे को जांच लेना है, उसको खाद पानी देते रहना है। हैवी फीडर होता है बैंगन का पौधा, तो इस तरीके से हमें उसको न्यूट्रिशन दे देने हैं। तो अगर आपको ये वीडियो अच्छा लग गया हो तो लाइक कर देना और फिर अगली वीडियो में मिलती हूँ। इस तरह से आप भी अपने पौधों का ध्यान रखिए और ज़्यादा से ज़्यादा उनसे फ्रूटिंग पाइए। तो इन चीज़ों को ही डालकर मैं अपने यहाँ पे सब्जियाँ उगाती हूँ।